हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ बहुत ही टेस्टी और सबका मनपसंद fishfry और Fishcurry की recipe शेयर करने वाली हूँ। टू इन वन recipe है ये। इसमें मैं fishfry भी बताऊँगी आपको करना कैसे है एंड आपको Fishcurry की भी recipe शेयर करूँगी। तो ये Ek kaante waali मछलियाँ हैं जो बच्चे बहुत ही शौक़ से खाते हैं। जो भी बच्चे बड़ी मछलियाँ नहीं खाते हैं वो ये मछली बहुत शौक़ से खाते हैं, मुझे भी बहुत पसंद है। तो फ़िश को मैंने अच्छे से धोकर क्लीन कर लिया है। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी हल्दी पाउडर। देखिए अच्छे से एकदम क्लीन हो चुके हैं एंड Ek kaante waali मछलियाँ हैं, बहुत ही ईजिली इसके कांटे निकल जाते हैं। तो इसमें डालना है आपको रेड चिली पाउडर, ये है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, ये है मस्टर्ड पाउडर। उसके बाद मैं ऐड करूँगी धनिया पाउडर, ये ग्रीन चिली पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देने हैं। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट मैं दो बड़े चम्मच बेसन के ऐड करूँगी, इससे fishfry जो है बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। उसके बाद हाथों से अच्छे से सारे मसालों को फ़िश में कोट कर देना है ताकि मसाले जो हैं अच्छे से कोट होंगे तो फ़िश मैरिनेशन भी अच्छे से होगा। मसाले फ़िश में मिलाने के बाद हमें दस से पंद्रह मिनट के लिए मछलियों को रेस्ट के लिए छोड़ देना है ताकि मैरिनेशन अच्छे से हो जाएंगे एंड नमक जो है ना अच्छे से एंड मसाले का जो फ्लेवर है मछलियों के अंदर अच्छे से चला जाएगा। दस से पंद्रह मिनट के बाद अब कढ़ाई में डालना है मस्टर्ड ऑयल और फ्लेम को हाई करके फ़िश को अच्छे से हमें फ्राई कर लेना होगा। फ़िश को हाई फ्लेम पे हमें फ्राई करना होगा क्योंकि फ़िश जो है ज़्यादा मोटी नहीं है, इनका लेयर बहुत पड़ता है तो बहुत ही जल्दी वो क्रिस्पी भी हो जाएंगी, अच्छे से फ्राई भी हो जाएंगी। तो फ्लेम को हाई करके अच्छे से फ़िश को उलट पलट के क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। बट ध्यान से जो है पतली आपको कलछी यूज़ करनी है ताकि फ़िश जो है टूटे नहीं। तो फ्लेम को हाई करके अच्छे से हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। फ्रेंड्स, ये मछलियाँ इतनी टेस्टी बनती हैं ना कि आप इसको एज it is भी खा सकते हैं, पराठे के साथ, चावल के साथ, चावल दाल के साथ खा सकते हैं एंड आपको चपाती के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखने में ये कितने क्रिस्पी एंड अमेजिंग लग रहे हैं, बच्चे इसको एज it is भी खाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेने हैं, बट कढ़ाई में डालते के साथ ही आपको फिशेस को है ना अलग-अलग कर लेने हैं ताकि सभी अलग-अलग हो जाएंगे तो एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं एंड वो अच्छे से पलटी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, रोहू fish तो हम सभी खाते हैं, कतला fish खाते हैं, बट ये Ek kaante waali मछलियों की बात ही अलग होती है। बहुत ही हेल्दी होते हैं ये एंड बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इनका ग्रेवी जो है बहुत टेस्टी बनता है। जब आप इन्हें ग्रेवी में डालोगे ना, मस्टर्ड वाली ग्रेवी में, तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप सारी मछलियों को खाना भूल जाइएगा जब ये Ek kaante waali मछलियाँ जो है ना ग्रेवी में डालकर बनाइएगा तो बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो दूसरा बैच भी इसी तरह से हमें फ्राई कर लेने हैं, मैं निकाल चुकी हूँ। एंड जो भी बची फिशेज़ हैं उन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हो ज़्यादा ऑयल इसमें लग भी नहीं रहा है।
एंड ये बहुत ही आसानी से अच्छे से फ्राई हो जा रहे हैं। देख सकते हैं एक भी मछलियाँ जो है ना टूटी नहीं है। इसी तरह से सभी मछलियों को हमें फ्राई कर लेने हैं। उसके बाद देख सकते हैं ये जो लास्ट में मैंने जो है फ़िश का जो हेड है ना वो फ्राई किया है। लास्ट में ही मैं फ्राई करती हूँ नॉर्मली, तो ये भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं एंड एक भी मछलियाँ टूटी नहीं है, सभी बहुत ही क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं। तो ये देखिए हमारा फ़िश फ्राई बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं ग्रेवी की तैयारी करती हूँ। तो दो टमाटर मैं यूज़ करने वाली हूँ, एक को मैं कट करके डालूँगी एंड एक को मैं आपको पेस्ट बनाऊँगी। तो जो पेस्ट मैंने बनाना है ना वो आपको टमाटर को फोर पीसेस में मैंने कट कर दिया है। इसमें डालना है आपको लहसुन, लहसुन थोड़ा अच्छा क्वांटिटी होना चाहिए। उसमें डालना है आपको हरा धनिया, उसके बाद हरी मिर्चें टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा तीखे के लिए और सूखी लाल मिर्चें। उसके बाद ऐड करना है आपको प्याज। प्याज बहुत ही इंपॉर्टेंट है सरसों वाले पेस्ट में, इससे पेस्ट जो है ना बहुत ही स्मूथ एंड फाइन सा बनता है। आपको काली मिर्चें डाल देनी है। उसके बाद ये ज़ीरा वन फोर्थ स्पून डाल देना है। उसके बाद ऐड करना है ये धनिया पाउडर एक बड़े चम्मच। और सबसे इंपॉर्टेंट है सरसों, यानी कि आपके पास अगर पीली सरसों है तो वो भी चलेगा एंड काली सरसों है वो भी चलेगा। तो मेरे पास जो है काली वाली सरसों थी तो इसे डालकर आपको स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लेना है। पानी डाल के कढ़ाई में डालना है मस्टर्ड ऑयल। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी आपको मेथी के दाने। बहुत सारे लोग आपको फिशेस जो है ना पंचफोड़न में बनाते हैं, बट ये ऑथेंटिक तरीके से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ़िश करी कैसे बनती है। तो मेथी के डाल दाने डालना बहुत ही इम्पोर्टेंट है एंड वो आपको मस्टर्ड ऑयल में ही बनता है। तो पेस्ट हमारा रेडी हो चुका था। जब मेथी के दाने अच्छे से तड़क जाएंगे तो मैं इसमें डाल दूँगी आपको जो मसाले का पेस्ट मैंने रेडी किया था, और थोड़ा सा मिक्सर ग्राइंडर में पानी डाल के भी मैंने ऐड कर दिया है इसमें। पानी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder. इसे अच्छे से मिक्स करना है एंड मैं ढक दूंगी ताकि मसाले जो है अच्छे से कुक हो जाएंगे। जब तक मसाले से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता एंड मसाले जो है कढ़ाई से अलग नहीं हो जाते तब तक मसाले को अच्छे से भून लेना होगा। फ्रेंड्स, मस्टर्ड वाले जो पेस्ट होते हैं ना उन्हें थोड़ा टाइम लगता है कुक होने में, तो पेशेंटली हमें मसालों को अच्छे से कुक करना होगा। एंड जो एक टमाटर मैंने रखा था वो एंड ये आलू मैंने कट करके डाल दिए हैं मसाले के साथ, ये भी अच्छे से कुक हो जाएंगे क्योंकि फिशेस तो ऑलरेडी हमारी फ्राइड है। तो आलू को अच्छे से कुक कर लेना है, डालना है इसमें नमक। उसके बाद अच्छे से इन्हें कुक होने के लिए हमें छोड़ देना होगा ढक के। एंड जब तक मसाले जो है रिड्यूस होकर हाफ नहीं हो जाते एंड इनका कलर नहीं चेंज हो जाता तब तक मसाले को अच्छे से हमें कुक करना होगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए मसाले से मसाले में जो है ना साइड से ऑयल सेपरेट हो रहा है एंड इसका साइन ये है कि मसाले जो है अब अच्छे से कुक हो रहे हैं। फ्रेंड्स, सरसों वाली जो मछलियाँ हैं ना वो बहुत ही टेस्टी बनती है। ये बिहारी स्टाइल में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ़िश करी कैसे बनती है, वो भी Ek kaante waali।
तो मैंने डाल दिया है इसमें आपको ल्यूकवार्म वाटर, थोड़ा पानी को गर्म करके मैंने डाला है ताकि कुकिंग प्रोसेस जो है अच्छे से हो जाए एंड ज़्यादा टाइम नहीं लगे कुक होने में। तो पानी डाल के इसे अच्छे से हमें मिक्स करना होगा। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी आपको फ्राइड किए हुए फ़िशेस। तो देखिए मैंने फ़िशेस जो है डाल दिए हैं, एकदम फ़िशेस हमारी टूटी नहीं है। तो इस तरह से इसे स्प्रेड कर देना है। उसके बाद आपको इसमें अच्छे से हिला लेना है, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, नहीं तो फ़िशेस जो है टूट जाएंगी। एंड इन्हें कवर कर देना है पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो फ्रेंड्स ये देखिए ऑयल जो है एकदम ऊपर आ गया, अच्छे से सेपरेट हो चुका है एंड ये बहुत ही टेस्टी हमारी fishcurry लग रही है। फ़िशेस बिल्कुल भी नहीं टूटी है एंड ये बहुत ही अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हरा धनिया। उसके बाद मैं इसे ढक दूँगी ताकि जो है हरा धनिया का जो फ्लेवर है ना fishcurry में आ जाएगा। एंड उसके बाद एक मिनट के ढकने के बाद आप देख सकते हैं fishcurry हमारा बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस सा रेडी हो चुका है। I hope आपको ये recipe ज़रूर पसंद आया होगा। ट्राई ज़रूर कीजिएगा ये बिहारी स्टाइल में fishcurry बनाना। उसके बाद मैं आपको ये देखिए सर्व करके दिखाती हूँ। बहुत ही डिलीशियस एंड ऑथेंटिक सा बिहारी fishcurry हमारा बनकर रेडी हो चुका है। I hope आपको ये recipe ज़रूर पसंद आया होगा। ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे स्टाइल में fishcurry बनाना और मुझे कमेंट कीजिएगा कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।